Welcome my very very precious Libras. Libras, ये आपकी divineguidance की वीडियो है और इस वीडियो में सबसे पहले तो हम आपकी लाइफ के कुछ इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे कि आप लोग बीइंग अ libra लाइफ में किस किस इशू को फेस कर रहे हैं और universe की गाइडेंस क्या है उस पर्टिकुलर इशू के लिए, you know, ये भी हम देखने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद इसी वीडियो के सेकेंड पार्ट में हम कलेक्टिव मैसेजेस लेंगे universe के, डायरेक्ट मैसेज आप सबके लिए universe के क्या हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो को आ, बनाने का इंटेंशन है कि आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में, लाइफ में हेल्प मिल सके थोड़ी, ओके, और universe के मैसेज को हम चैनल कर पाएँ, you know, ये एक मीडियम बन पाए जहाँ से आपको universe के मैसेजेस मिलें। ऊ, तो सबसे पहला कार्ड है द टावर। द टावर, जो पहली प्रॉब्लम है द टावर से, वो समझ में आ रहा है कि बहुत सारी चीज़ें लाइफ में कोलैप्स हो रही हैं। और कोलैप्स होना मतलब क्या होता है, uh, इस कार्ड का स्पिरिचुअल मीनिंग बहुत ज़्यादा अलग है एंड I think मुझे आपको स्पिरिचुअल मीनिंग भी बताना पड़ेगा जिससे कि आपको समझ में आए कि ये सिचुएशन आखिरकार स्पिरिचुअली क्या है। बट प्रैक्टिकली द टावर आना एक प्रॉब्लम में वो ये बताता है कि जहाँ पे आपने अपनी स्टेबिलिटी सोची थी वहाँ से आपको समहाउ स्टेबिलिटी नहीं मिली, कोई स्टेबिलिटी कोलैप्स हुई है। मतलब किसी चीज़ में आपने टाइम लगाया, किसी चीज़ में आपने एफर्ट लगाया, बहुत ही मुश्किल से एक टावर खड़ा किया था, बट फॉर सम रीज़न वो टावर कोलैप्स हो गया। मतलब लाइफ की कोई चीज़ कोलैप्स हुई है। जैसे किसी जॉब से एक्सपेक्टेशन लगाई थी बट अभी उस जॉब में आपको खुशी भी नहीं मिल रही है और पैसे भी नहीं मिल रहे हैं, जॉब शायद से एंड हो गई है, कोई फ्रेंडशिप एंड हुई है, कोई रिलेशनशिप एंड हुआ है। तो लाइफ में जहाँ से हमने अपनी स्टेबिलिटी सोची थी वो स्टेबिलिटी कोलैप्स हुई है और उसके बाद जो आफ्टर इफ़ेक्ट है आपकी लाइफ में वो शायद से आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं अभी, जहाँ पे आप इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सैड हैं और बहुत ही ज़्यादा ट्रॉमेटाइज हैं कि मैंने ऐसा सोचा नहीं था कि मेरी ये वाली चीज़ वर्कआउट नहीं करेगी, या फिर मैंने ऐसा सोचा नहीं था कि मेरा ये कनेक्शन वर्कआउट नहीं करेगा, या फिर मैंने ऐसा सोचा नहीं था कि मेरा ये काम नहीं बनेगा। तो ये वाली एनर्जी है। और अगर हम इस कार्ड का स्पिरिचुअल पर्सपेक्टिव देखें तो universe आपको यही मैसेज देना चाहते हैं कि जब भी टावर कोलैप्स होता है, मतलब कि आप लाइफ में अपग्रेड कर रहे हैं। I know ये बातें ऐसे प्रैक्टिकल लाइफ में सुनना आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा, बट यहाँ पे universe का डायरेक्ट सबसे पहले तो मैसेज ये है कि जो भी स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में कोलैप्स हुई है, इस चीज़ को एक नई चीज़ बहुत ही जल्दी रिप्लेस करेगी और इस चीज़ से बेहतर चीज़ इस चीज़ को रिप्लेस करेगी, you know. तो अगर पास्ट में कोई जॉब चली गई है या फिर फॉर सम रीज़न आपको अपनी जॉब छोड़नी पड़ी, तो universe आपको बोलना चाहते हैं कि और बेटर जॉब की आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। ये universe का मैसेज है आपके लिए। बट प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस क्या हैं, हम ये देखते हैं कि प्रैक्टिकल सॉल्यूशन क्या है। ओके universe, अगर टावर मोमेंट क्रिएट हुआ है तो अभी लिब्रास को क्या करना चाहिए? Please show us very clearly. आपको क्या करना चाहिए? आगे की प्लानिंग करनी चाहिए कि ओके, बहुत ही काम की चीज़ बताई है universe ने आपको। अगर आपकी लाइफ में कोई भी चीज़ एंड हुई है, स्कैटर्ड हुई है, स्टेबिलिटी स्कैटर्ड हुई है, तो अब आपको आगे की प्लानिंग करना है। आप में से बहुत सारे लोग ऐसी सिचुएशन में खड़े हैं जहाँ पे ये टावर तो कोलैप्स हो गया है पर उसकी जगह पे कोई नई चीज़ अभी तक आई नहीं है। जैसे कि कोई फ्रेंडशिप एंड हुई है तो अब कोई नई फ्रेंडशिप नहीं है, कोई कनेक्शन एंड हुआ है तो नया कनेक्शन नहीं है, कोई जॉब एंड हुई है तो नई जॉब नहीं है। ये कुछ भी चीज़, या तो कोई काम बिगड़ा है तो अब समझ में नहीं आ रहा कि वो काम अब कैसे सुधरेगा। तो यहाँ पे थ्री ऑफ वांस आया है, मतलब कि आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। सबसे पहले universe आपको बोल रहे हैं कि आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा, बट ये जो समय है, इस समय को इस चीज़ को वापस इस्टेब्लिश करने की प्लानिंग में लगाएं। आपको प्लानिंग करनी है और सही समय का इंतज़ार करना है या फिर सही अपॉर्चुनिटी का वेट करना है। तो जो लोग भी इस सिचुएशन से गुजरे हैं, आपको थोड़ा वेट करना है, बट साथ ही साथ प्लानिंग करनी है अपने फ्यूचर की। फॉर से अगर ये, अ, इनस्टेबिलिटी जो कोलैप्स, ये जो स्टेबिलिटी कोलैप्स हुई है, ये करियर में कोलैप्स हुई है कि हमने सोचा तो था कि हमारी ये जॉब लंबे समय तक चलेगी, या फिर हमने सोचा तो था कि हमें आसानी से जॉब मिल जाएगी, बट अभी नहीं मिल रही है। तो ये एग्जाम्पल देके समझाने की कोशिश कर रही हूँ। तो इंतज़ार करिए राइट अपॉर्चुनिटी का, but at the same time अपनी लाइफ को प्लान भी करिए कि ओके अब क्या कर सकते हैं नई जॉब्स को एक्सप्लोर करने के लिए, आप अपने फ्यूचर में क्या एक्सपेक्ट। यहाँ पे एक इंतज़ार करने के साथ में इंटेंशन रखना एक बड़ी चीज़ है। इंटेंशन रखना universe के सामने, आपको अपने हेड में क्लियर करना पड़ेगा कि अब आप उस चीज़ का फ्यूचर कैसे इमेजिन करते हैं। जैसे ये ज-, ये जॉब चली गई, अब ये देखना है आपको कि आने वाली जो जॉब है वो आपको कैसी चाहिए, आपको कितने पैसे कमाने हैं, आपका वर्क एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए, आपके आसपास लोग कैसे होने चाहिए। तो ये प्लानिंग और इनविजन करने के लिए, इमेजिन करने के लिए universe बोल रहे हैं कि इंटेंशन अपना क्लियर करें कि आप चाहते क्या हैं, अपने दिमाग में एक पर्टिकुलर इंटेंशन बनाएं कि चलो पास्ट में जो हुआ वो हुआ, पर अब मैं ये चाहती हूँ मेरी इस टॉपिक को लेके या लाइफ के इस एस्पेक्ट को लेके मैं ऐसे इमेजिन करती हूँ अपनी लाइफ, you know, कि कोई रिलेशनशिप मेरा एंड तो हो गया है, बट अब मैं नेक्स्ट रिलेशनशिप को ऐसे इमेजिन करती हूँ कि मेरा पार्टनर ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो प्लानिंग करना है और वेट करना है सही अपॉर्चुनिटी का।
उसके बाद है डेथ। डेथ भी बहुत ही सिमिलर एनर्जी है द टावर से, बिकॉज डेथ भी हमें ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी बताता है। तो यस, कुछ चीज़ एंड हुई है। अभी डेथ से आपको ये समझना पड़ेगा कि जब भी कोई एंडिंग होती है तो वो तीन स्टेप्स में होती है। ओके, पहला स्टेप होता है कि वो चीज़ ख़त्म हो गई, एंड हो गई, कोलैप्स हो गई। दूसरा स्टेप होता है कि उस चीज़ से हम हील कर रहे हैं, अपने बिलीफ सिस्टम को ठीक कर रहे हैं, पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड में आ रहे हैं, बिकॉज वो चीज़ कोलैप्स हुई, उस चीज़ ने हमें पेन दिया, ट्रॉमा दिया, हम दुखी रहे बहुत टाइम तक। नेक्स्ट स्टेप क्या होगी? नेक्स्ट स्टेप होगा कि हम उससे हील करेंगे, अपने बिलीफ सिस्टम को चेंज करेंगे, थोड़ा पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड में आएंगे, रिसीविंग एंड पे आएंगे। ओके, आप रिसीविंग एंड पे, सेकंड पॉइंट है रिसीविंग एंड पे आना। थर्ड जो स्टेप होता है उसमें उस चीज़ को नई चीज़ रिप्लेस करती है फिर। तो ये तीन स्टेप्स होते हैं और universe शायद से आपको बता रही हूँ कि आप मिडिल वाले स्टेप में हैं क्योंकि आप थ्री ऑफ वांस में हैं। ये जो ट्रांसफॉर्मेशन के स्टेप होते हैं कि कोई गड़बड़ हो गई लाइफ में, अब उस गड़बड़ से हम हील कर रहे हैं। जब हमने हील कर लिया, लेसन्स लर्न कर लिया, पॉजिटिव स्टेट ऑफ माइंड में आए, हमारे वाइब्रेशन हमने रेस किए, तो फिर नई चीज़ मैनिफेस्ट होती है या आपकी लाइफ में आती है। जब तक आप नई चीज़ के लिए रेडी नहीं होंगे तब तक नई चीज़ आएगी नहीं, और जब तक आप पुरानी चीज़ से हील नहीं करेंगे तब तक भी नई चीज़ नहीं आएगी। तो आप ये डेथ प्रोसेस से गुजर रहे हैं, step one, step two, step three. आप देखिए कि आप कौन से स्टेप पे खड़े हुए हैं, उस हिसाब से वर्क करिए अपनी लाइफ में। ओके, तो यहाँ पे थ्री ऑफ वांस था, यहाँ पे डेथ था, और उसके बाद है पेज ऑफ पेंटिकल। अपना पहला कदम रखें। ओके, देखिए अपना पहला कदम रखें। पेज ऑफ पेंटिकल होता है, अगर ये जॉब से रिलेटेड है या करियर से रिलेटेड है कि करियर में कुछ चीज़ वर्कआउट नहीं की, तो अभी पहला कदम आपको रख-, कुछ नया सीखना है। पेज ऑफ पेंटिकल पहला कदम है नई साइकिल का, न्यू बिगनिंग का पहला कदम पेज ऑफ पेंटिकल है। ओके, पहला कदम न्यू बिगनिंग का। तो पहले, अ, जॉब चली गई थी, बट अभी हमने क्या किया, हमने नई जॉब कैसी करनी है, उसके लिए क्या सीखना है, क्या नए स्किल्स अपने रिज्यूमे में ऐड करने हैं, ये पहला कदम हुआ, राइट। जॉब नई ढूंढनी शुरू करनी है, ये पहला कदम हुआ। लव लाइफ में कुछ एंड हुआ है तो उसके लिए क्या पहला कदम होगा कि अभी हम you know इस मोड में आ गए हैं कि हम रेडी हैं नए कनेक्शन के लिए, हमें लगता है कि हम प्यार डिज़र्व करते हैं, हम लव के लिए ओपन हैं, हम लोगों से बातें कर रहे हैं, हम लोगों से मिल रहे हैं, हम अलग-अलग कनेक्शन को एक्सप्लोर कर रहे हैं। ये पहला कदम हुआ। तो पहला कदम लेना है आपको। आपकी सेकंड प्रॉब्लम आई है नाइट ऑफ सॉर्ड्स की। नाइट ऑफ सॉर्ड्स कॉन्फ्लिक्ट बताता है। आपको या तो ऐसा लग सकता है कि मुझे आगे निकलने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़नी पड़ रही है, मुझे अपने हक के लिए लड़ाई लड़नी पड़ रही है, या फिर बेसिकली नाइट ऑफ सॉर्ड्स ऐसा भी बता रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा डिसहार्मनी है आसपास के लोगों के साथ में आपकी, या तो किसी पर्टिकुलर पर्सन के साथ लाइफ में डिसहार्मनी है कि लड़ाई हो जाती है, झगड़े हो जाते हैं, आप इस पर्सन को कुछ बोल देते हैं, ये पर्सन आपको कुछ बोल देता है, और, अम, इसके कारण आपकी लाइफ से पीस चला गया है। ये कोई रिलेटिव हो सकता है, या आपके इन लॉज हो सकते हैं, ये कोई फ्रेंडशिप हो सकती है, या आपका रिलेशनशिप हो सकता है। तो बेसिकली यहाँ पे कॉन्स्टेंटली किसी से आप लड़ते हुए दिख रहे हैं, या तो लाइफ के हालातों से लड़ रहे हैं, बट, अ, आपकी लड़ाई यहाँ पे चल रही है और आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, आपको बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है। दूसरा पॉइंट ये हो सकता है कि आपको किसी पे प्रॉब्लम ये हो सकती है कि कोई पर्सन है जो आपकी लाइफ में टॉक्सिसिटी लेके आ रहा है, आपको इरिटेट कर रहा है, आपको उस पर गुस्सा आ रहा है, आपका मूड ख़राब हो रहा है, आप इरिटेट हो रहे हैं। तो इस केस में आपको क्या करना चाहिए? क्या आपको लड़ते रहना चाहिए इस इंसान से? तो ये प्रॉब्लम आप में से कुछ लोग रिलेट करेंगे कि आप जानना चाहते हैं क्या मैं इस इंसान से, अम, लड़ते रहूँ, क्या मुझे लड़ाई झगड़े में पड़ना चाहिए, क्या मुझे गुस्सा करना चाहिए, क्या मुझे इरिटेट होना चाहिए इस पर्सन से। तो देखते हैं कि universe आपको अभी इस चीज़ के लिए क्या सॉल्यूशन देते हैं कि क्या आपको इस लड़ाई में पड़ना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि universe आपको सजेस्ट करेंगे कि इस लड़ाई में पड़े। अगर कोई पर्सन आपकी लाइफ में है जो आपको बॉदर कर रहा है, परेशान कर रहा है, इरिटेट कर रहा है, जो आपकी लाइफ में टॉक्सिक है, चाहे वो आपका बॉस हो, चाहे वो आपके इन लॉज हों, चाहे कोई फ्रेंड हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, तो मुझे नहीं लगता कि लड़ना चाहिए। पर हम universe से जानने की कोशिश करेंगे कि universe यहाँ पे क्या बताते हैं। ओ my God, मुझे ऐसा इंट्यूशन आया है कि मुझे ये वाली डेक में से कार्ड निकालने हैं। It's so amazing how tarotreading works. Okay universe, show us कि इस सिचुएशन में Libras को क्या करना चाहिए अगर किसी से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो। ओके, अगर किसी से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो यहाँ पे थ्री ऑफ वांस आया था, यहाँ पे अगेन थ्री ऑफ वांस आया है। आपको पीस ट्रीटी को साइन करना चाहिए because यहाँ पे ये पर्सन है और ये अपनी बर्ड को भेज रहा है। ये अपनी बर्ड को पता है क्यों भेज रहा है? पीस बनाने के लिए कहीं से। ओ my God, तो I think यहाँ पे आपको पीस बनाने की ज़रूरत है। और आपको पता है एक बहुत ही अच्छी बात बताऊँ, मुझे समझ में आ रहा है कि universe आपको क्या सजेस्ट कर रहे हैं। अगर आपका किसी से कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है या फिर आपका किसी से झगड़ा चल रहा है तो उस झगड़े को हटा के और अपने लाइफ की प्लानिंग्स पे फोकस करें, अपनी टू do list पे फोकस करें। आ, यहाँ पे universe आपको अपना फोकस इस झगड़े से हटा के अपनी लाइफ की प्लानिंग या लाइफ में क्या आप अचीव करना चाहते हैं उसकी प्लानिंग पे आपको फोकस करने के लिए बोल रहे हैं। Because यहाँ पे अगर आपने इस प्रॉब्लम से भी रिलेट किया है तो यहाँ पे फॉर श्योर अभी आपको अपनी लाइफ को प्लान करना है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अचीव करनी है, लाइफ में स्टेबिलिटी चाहिए। तो अगर आप ऐसे लड़ते रहेंगे तो आप स्टेबल नहीं हो पाएंगे अपनी लाइफ में। तो थोड़ा सा इस पर्सन से लड़ना बंद करें और इग्नोर करें। और क्वीन ऑफ वांस की एनर्जी को आपको एम्बॉडी करना है।
क्वीन ऑफ वांस की एनर्जी, कोई झगड़ा चल रहा है, कोई टॉक्सिक पर्सन है, तो क्वीन ऑफ वांस की एनर्जी को एम्बॉडी करने के लिए बोल रहे हैं universe. क्वीन ऑफ वांस की एनर्जी, अगर क्वीन ऑफ वांस आपकी जगह होती और क्वीन ऑफ वांस को कोई इरिटेट कर रहा होता या क्वीन ऑफ वांस से कोई झगड़ा कर रहा होता तो क्वीन ऑफ वांस क्या करती? सबसे पहले तो क्वीन ऑफ वांस बहुत ही ज़्यादा ग्रेसफुल क्वीन है। इसकी एनर्जी ऐसी है कि ये बहुत ज़्यादा ग्रेसफुल क्वीन है। अगर किसी पर्सन ने इसके पास आके इसे कोई ख़राब बात की तो ये बहुत ही ज़्यादा पोलाइटली उस पर्सन को आंसर देगी, वो लड़ेगी नहीं। क्वीन ऑफ वांस लड़ाई झगड़ा नहीं करेगी बिकॉज इस क्वीन में एक ग्रेस है। तो आप चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, मैसेज आपके लिए है कि इस क्वीन में एक ग्रेस है। तो अगर कोई आ, चार बातें आके इस क्वीन को सुना रहा है तो वो ये बोलेगी अच्छा आपको मेरे बारे में ऐसा लगता है, आप ऐसा सोचते हैं, आप ऐसा सोचते हैं तो ठीक है, ओके, इट्स ओके, और ये वहाँ से निकल जाएगी। बिकॉज इस क्वीन ऑफ वांस को अब इतना ज़्यादा हाई सेल्फ एस्टीम होता है। क्वीन ऑफ वांस सारी क्वींस में एक ऐसी क्वीन होती है, एक ऐसी एनर्जी है जिसे अपने ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा है और हाई सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा हाई है। अगर कोई इंसान आगे गाली भी दे रहा है तो इस क्वीन को ऐसा लगेगा कि ये लोग मेरे बिनीत हैं, मुझसे नीचे लेवल के लोग हैं, मुझे इन लोगों से झगड़ा करना ही नहीं है, ये कभी भी मेरे लेवल पे नहीं आ पाएंगे, ये कभी भी मेरी बात को नहीं समझ पाएंगे, कभी भी मेरा पॉइंट नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि इनका लेवल ही नीचे है। तो मैं इनको पूरे ग्रेस के साथ में और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में हैंडल करूँगी। अगर ये आके बोल रहे कि तुम ऐसी हो, तुम ऐसी हो, तो मैं इस बात को इग्नोर कर दूँगी, मेरे ईगो को हर्ट नहीं होगा, क्योंकि मुझे पता है कि these people are beneath me, okay. तो क्वीन ऑफ वांस, देखो ये, ये अपने सिंहासन पे बैठी हुई है, she doesn't give a damn, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज ये ऑलरेडी अपनी लाइफ में ऐसी पोजीशन पे स्टैंड कर रही है जहाँ पे इसके सेल्फ इस्टीम को कोई भी, अ, यू नो हार्म नहीं कर सकता है। ऑलरेडी इसे अपनी वैल्यू पता है, तो कोई आके अगर कुछ गलत भी बोल देगा तो she knows कि ये क्या है, she knows कि इसका पावर क्या है, तो इसे किसी की वैलिडेशन की वैसे भी ज़रूरत नहीं है। तो कोई कुछ भी आके बोल देगा तो इसे फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ये सनफ्लावर लेके बैठी है, ये अपने मुंह को भी नहीं गंदा करेगी कुछ भी गलत बोल के, या फिर अपने मूड को भी ख़राब नहीं करेगी। ये लिटरली इस चीज़ को इग्नोर कर देगी जो भी चीज़, अम, यू नो कोई भी बोल रहा है या कर रहा है। और अगर कोई ऐसा झगड़ा हो रहा है जिसे हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं तो ये अपने ग्रेस के साथ में उस सिचुएशन को हैंडल करेगी, अपनी बुद्धि के साथ में हैंडल करेगी, स्मार्टनेस के साथ हैंडल करेगी। ये वैसी क्वीन है कि कुछ झगड़े होते हैं ना जिन्हें हम अवॉइड नहीं कर सकते, कुछ लड़ाइयाँ तो लड़नी ही पड़ती है, कुछ को हम इग्नोर कर सकते हैं। जब बात हमारे राइट पे आ जाती है तो हमें लड़ना पड़ता है। तो हो सकता है आप में से कुछ ऐसे लोग हों जो इस सिचुएशन में हो कि हमारे हक की बात है तो हमें लड़ना पड़ेगा। अब मैं इस क्वीन का उस सिचुएशन में एटीट्यूड बताती हूँ कि अगर कोई पर्सन है आके इस क्वीन से झगड़ा कर रहा है, आके कुछ बातें सुना रहा है, तो ये तुरंत वैसे भी रिएक्ट नहीं करेगी। अगर इसको लड़ना भी है उस पर्सन से तो वो तुरंत रिएक्ट नहीं करेगी, ये उसकी बातें सुनेगी, ओके बोल देगी, उस बात को वहाँ पे ख़त्म करेगी, ये घर जाएगी और अपनी स्ट्रैटेजीज़ बनाएगी कि अब इस पर्सन ने मुझसे ऐसी बातें बोली है और बात मेरे हक की है तो अब मैं इसे कैसे हैंडल करूँ। फिर जैसे चेस खेलते हैं ना, शतरंज खेलते हैं, उस तरीके से ये क्वीन अपने आगे के दाव रखेगी और बहुत ही ज़्यादा दिमाग से इस गेम को खेलेगी अगर किसी से लड़ना भी है तो। ये चीख के, चिल्ला के, बातें सुना के नहीं लड़ेगी, ये टैक्टिक के साथ में लड़ेगी, अपनी ग्रेस को बना के। तो अगर आप ऐसी कोई सिचुएशन हैंडल करें तो क्वीन ऑफ वांस की तरह करें, या तो क्वीन ऑफ वांस की तरह इग्नोर कर दे या फिर क्वीन ऑफ वांस की तरह अपने टैक्टिक्स बना के लड़े इस सिचुएशन में, ओके। और उसके बाद है सन। सन ये बता रहा है इस सिचुएशन में कि रियलिटी को हमेशा ध्यान रखें, ओके, रियलिटी का हमेशा ध्यान रखें। सन इस सिचुएशन में क्यों आया है? क्योंकि सन मतलब होता है उजाला, इल्यूमिनेशन, रियलिटी। आपकी अगर लाइफ में किसी पर्सन से आपका कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, झगड़ा हो रहा है या ऐसी कोई भी चीज़ हो रही है, तो आपको उस पर्सन की रियलिटी पता होनी चाहिए, उस सिचुएशन की रियलिटी पता होनी चाहिए। सिचुएशन की रियलिटी और पर्सन की रियलिटी जानना मतलब क्या होता है? अगर आपको पता है कि एक पर्सन है, उसका एक अलग ही टाइप का नेचर है और उस नेचर को कोई चेंज नहीं कर सकता है, तो आप भी उस पर्सन के नेचर को चेंज नहीं कर सकते हैं। आप जाके कितना भी उससे बात कर लें, कितना भी you know situation को संभालने की कोशिश कर लें, आप नहीं संभाल पाएंगे अगर उस पर्सन का नेचर ही झगड़ालू है तो। तो यहाँ पे universe आपको इस पर्सन के साथ में जो कॉन्फ्लिक्ट है या इस सिचुएशन से जो आप लड़ रहे हैं, ये कोई सिचुएशन भी हो सकती है, हो सकता है कोई पर्सन नहीं है, ये कोई लाइफ की सिचुएशन है, तो भी आपको यही टैक्टिक्स आजमाने हैं। बट यहाँ पे universe आपको बता रहे हैं कि जो चीज़ आपको ऑलरेडी पता है उन चीज़ों को ध्यान में रख के इस लड़ाई को लड़ें, क्योंकि कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको पता हैं। अगर उस फैक्ट्स को ध्यान में रख के आप इस पर्सन से बातें करोगे या हैंडल करोगे सिचुएशन को, तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। जैसे कोई पर्सन है, आपका चार महीने पहले भी झगड़ा हुआ था किसी बात पे, जैसे आपकी रूममेट है, आपकी कोई रूममेट है और रूममेट अपने सामान के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और आपको पहले से ही पता है कि आप उसका कोई भी सामान अगर ज़रा सा भी टच कर लेंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा बखेड़ा खड़ा कर देगी, you know chaos create कर देगी। तो उस रूममेट का सामान गलती से भी टच करना ही नहीं है, उससे कोई मतलब रखना ही नहीं है। बट अगर आप सोचोगे अरे क्या हो गया, मेरी फ्रेंड ही तो है, you know, तो किसी का बेसिक नेचर नहीं बदलता है और ये चीज़ आप जानते हैं कि इस पर्सन का बेसिक नेचर क्या है। उसके बाद जो थर्ड प्रॉब्लम आई है जो कि प्रॉब्लम नहीं है मेरे ख्याल से, बट, uh, लाइफ बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस लग रही है at this point of time. आप में से कुछ लोगों को किसी एक पर्टिकुलर चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है, जैसे कि किसी एक पर्टिकुलर चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है और डेस्परेटली आप जानना चाहते हैं। प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम हम डिस्कस कर चुके हैं, ओके, ये थर्ड प्रॉब्लम है आपकी कि लाइफ में किसी चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है और क्योंकि उस चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है तो शायद से थोड़ा सा पैनिक क्रिएट हो रहा है। अब द हाई प्रीस्टेस बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल, अम, अ, स्पिरिचुअल पर्सन होती है, इसको पता है कि universe के इसके लिए प्लान है, बट ये अपनी लाइफ के ऐसे पॉइंट पे आ गई है जब किसी चीज़ का वेट नहीं हो रहा है और कोई चीज़ बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है और प्रीस्टेस बार बार universe को बोल रही है कि बता दो मेरा, मेरा फ्यूचर क्या है, इस चीज़ का क्या होगा, मेरे इस काम का क्या होगा, मेरे इस कनेक्शन का क्या होगा। डेस्परेटली हाई प्रीस्टेस को अपने फ्यूचर के बारे में जानना है और, um, universe कोई हिंट नहीं दे रहे हैं, you know, जानना तो बहुत ही डेस्परेटली है। तो प्रॉब्लम ये है कि लाइफ के किसी एस्पेक्ट का फ्यूचर नहीं दिख रहा है। हम सोच रहे हो ओके मैंने ये काम शुरू किया था, इसका फ्यूचर क्या है, मुझे जॉब करनी है उसका फ्यूचर क्या है, मेरी पर्सनल लाइफ का फ्यूचर क्या है, ये सब चीज़ों का फ्यूचर आप जानना चाहते हैं और फ्यूचर में कुछ मिल नहीं रहा है, universe कुछ बता ही नहीं रहा है फ्यूचर के लिए और आप जानना चाहते हैं पर आपको हिंट्स मिल नहीं रही है कि इस काम का फ्यूचर क्या है, इस एस्पेक्ट का फ्यूचर क्या है, जॉब का क्या है, रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या है। लाइफ में मिस्ट्री क्रिएट हो गई है। उसके लिए universe ने थ्री ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड दिया है। <laughs> पहले तो universe आपको बोल रहे हैं कि जो भी चीज़ का फ्यूचर ढूंढ रहे हो ना, उस चीज़ में आपका बहुत ही ज़्यादा, अम, बहुत ही ज़्यादा पेन आपको उस चीज़ में मिला है, जिस भी चीज़ का आपको अभी फ्यूचर नहीं दिख रहा है। या फिर अगर ये कोई काम है, जैसे कि हमें अपना वीज़ा निकलवाना है बट, uh, वीज़ा हो नहीं पा रहा है, बहुत सारी हर्डल्स आ रही है, बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है, बहुत ज़्यादा पेन मिल रहा है, ये काम तो मेरा पूरा हो ही नहीं पा रहा है, ये काम तो मेरा पूरा हो ही नहीं पा रहा है। तो इस, इस फ्यूचर के रिवॉल्व बहुत ज़्यादा टेंशन्स हैं और टेंशन आई है तो universe आपको ये बोल रहे हैं कि पहले तो ना खुद को ना थोड़ा सा काम करिए, थोड़ा सा रिलैक्स करिए और उस टॉपिक को लेके थोड़ा सा ईज़ अपने माइंड में बनाइए और थोड़ी सी पॉजिटिविटी बनाइए। ये जो चीज़, ये जो काम आपका नहीं बन रहा है, विश नहीं पूरी हो रही है या जिस भी चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है, एक्चुअली ना उसके आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हो चुकी है फॉर what ever reason. बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी सराउंड करती है उस चीज़ को आपकी। जैसे कि बहुत सालों से जॉब नहीं मिली, अब नेगेटिविटी क्यों सराउंड कर रही है? क्योंकि, अम, क्योंकि सब लोग ऐसा बोल रहे हैं, हमें भी ऐसा लग रहा है कि अब जॉब मिलना मुश्किल है, बहुत सारे लड़-, बहुत सारी लड़ाइयाँ हो चुकी हैं, बहुत बार हम ट्राई कर चुके हैं। जो भी आपकी चीज़ है, जिस भी चीज़ का आपको फ्यूचर नहीं दिख रहा है, उसके आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी रिवॉल्व कर रही है, उस चीज़ की एनर्जी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अगर मैं, क्योंकि ये इतनी स्पिरिचुअल बातें हैं कि मुझे ना बहुत ही मु-, मुश्किल होती है वर्ड्स को ढूंढने में, बट जिस भी चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है उसके आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी रिवॉल्व करती है। कोई एक टॉपिक लाइफ में ऐसा आ गया है, कोई एक एस्पेक्ट लाइफ में ऐसा आ गया है जिसमें बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ गई है उसके आसपास। जैसे अब बहुत ही टाइम से सिंगल है, रिलेशनशिप चाहते हैं, बहुत टाइम से कोई रिलेशनशिप में नहीं आए हैं और, आ, अब वो टॉपिक जो है कि कब हमारी शादी होगी या कब हम रिलेशनशिप में आएंगे, उस टॉपिक के आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हो गई है कि घर वालों को भी टेंशन है, हमें भी टेंशन है, पुराना हार्ट ब्रेक है, this and that. तो सबसे पहले तो आपको अपनी एनर्जीज़ को क्लियर आउट करना पड़ेगा। ये पर्सन यहाँ पे सॉर्ड लेके खड़ा हुआ है और ये पर्सन रेडी है सारे उन लोगों का मुंह बंद करवाने के लिए या फिर अपने आप का भी मुंह बंद करवाने के लिए। अगर आप, ओके, मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से समझाना चाहती हूँ, मैं बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो रही हूँ कि मैं किस लैंग्वेज में आपको ये समझाऊँ। तो इस टॉपिक के आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हो गई है। हो सकता है कुछ लोग आपको आके बोलते होंगे कि ये जो तुम अपनी लाइफ में करना चाहते हो ना, ये तुमसे नहीं होगा, या फिर अब तो ये हो ही नहीं पा रहा है, या फिर आप खुद अपने आप से ऐसी बातें करते हो, you know, कि अगर करियर अच्छा नहीं जा रहा है, पैसे अच्छे नहीं मिल रहे हैं, तो आप खुद ऐसा सोचने लगते हो कि, अम, हाँ सही बात है, मेरा करियर कभी अच्छा नहीं जाएगा, जिस वीज़ा का मैं वेट कर रही हूँ कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रगल हो गए हैं उस टॉपिक पे, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हो गई है। अब धीरे धीरे आपको उस नेगेटिविटी को ख़त्म करना है, चाहे वो नेगेटिविटी लोग लेके आते हैं, लोग आपको बोलते हैं कि तुम्हारा काम ये नहीं बनेगा, मुझे नहीं लगता अब ये हो पाएगा, अब इस चीज़ के लिए ट्राई करना छोड़ दो, अब होप रखना छोड़ दो। तो ये जो नेगेटिविटी है ना, इसको कट ऑफ आपको करना है। थोड़ा सा उस टॉपिक को लेके पॉजिटिव थिंकिंग आपको बनानी है। एंड मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको मैं प्रैक्टिकल सॉल्यूशन दे सकूँ, बट यहाँ पे बहुत ही स्पिरिचुअल मैसेज आया है आपके लिए। तो I think universe आपको ये बताना चाहती है कि सबसे पहले तो जिस टॉपिक का फ्यूचर नहीं दिख रहा है उसके आसपास जितनी नेगेटिविटी आप क्रिएट कर चुके हैं ऑलरेडी कि हाँ ये काम होना बहुत मुश्किल है, सालों से नहीं हुआ, अब तो नहीं होगा, आपको थोड़ा सा अपनी नेगेटिविटी को ख़त्म करनी पड़ेगी। और आपके आसपास के लोगों को जो आप कहानियाँ सुनाते आ रहे हो, क्या हो रहा है ना कि ये जो काम आपका नहीं बन रहा है ना, समहाउ कुछ लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट है उसमें। मैं आपको इसका एग्जाम्पल देके कोशिश करती हूँ समझाने की, मैं नहीं समझा पा रही हूँ टू बी ऑनेस्ट। जैसे कि आपकी जॉब नहीं लगी है बहुत सालों से, अब आप घर पे बैठे हुए हो बहुत सालों से, बस एग्जाम्पल दे रही हूँ, बहुत सालों से आप घर पे बैठे हुए हो, अब आप घर पे बैठे हो तो आपके पेरेंट्स को भी ऐसा लगता है कि अब तो ये जॉब नहीं कर पाएगा, लोग भी आपको बोलते हैं कि अब तो ये जॉब नहीं कर पाएगा, अब तो इसको जॉब नहीं मिलेगी, आप भी यही सोचते हो कि अब तो मुझे जॉब नहीं मिलेगी, इतने साल हो गए। तो ये लोगों की भी नेगेटिविटी के कारण ये जो आप फ्यूचर को नहीं देख पा रहे हो या फ्यूचर मैनिफेस्ट नहीं हो पा रहा है, इतना वेट क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि इस टॉपिक के आसपास बहुत सारी नेगेटिविटी है। तो universe आपको बोल रहे हैं पहले तो आप सबका मुंह बंद करवाएं या फिर लोगों की नेगेटिव एनर्जी इस टॉपिक पे लेना बंद करें, या तो लोगों से ये टॉपिक डिस्कस करना बंद करें। स्पेशली अगर आप ये कहानियाँ लोगों को सुना रहे हैं, आप हर फ्रेंड को फ़ोन करते हो और ये बोलते हैं यार मेरा ये काम नहीं बन रहा, इतने साल हो गए, अब ये कब होगा, कैसे होगा, ये सब चीज़ों को आपको कट ऑफ करना है। बेसिकली आपको नेगेटिविटी जो है इस टॉपिक के आसपास उसे आपको कट करनी है। गेटिंग मी? तो ये चीज़ आपके लिए इम्पॉर्टेंट होगी। और यहाँ पे पेज ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी अगेन है। कोई काम नहीं बन रहा है, इसका मतलब कि आप चीज़ों को एक्सप्लोर नहीं कर रहे हो। प्रैक्टिकल सॉल्यूशन अगर बताऊं तो यहाँ पे universe is saying कि चीज़ों को एक्सप्लोर करिए। जैसे कि अगर जॉब नहीं मिल रही है, मतलब कि एक्सप्लोर करना कि और अच्छे से ढूंढिए कि कौन से फील्ड में मिल सकती है, कहाँ मिल सकती है। अगर आप रिलेशनशिप में नहीं आ पा रहे तो मेक श्योर कि आपकी लाइफ में आप लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हो, लोगों से मिल रहे हो। You know, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम घर पे बैठे हैं पूरे टाइम, हम किसी का फ़ोन नहीं उठा रहे, मैसेज नहीं कर रहे किसी को, और हम चाहते हैं कि हमारी शादी हो जाए या हम रिलेशनशिप में आ जाए। मैं आपको एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रही हूँ। अगर आपका कोई काम नहीं बन रहा है तो और रिसर्च करें कि वो काम कैसे बन सकता है। समहाउ जो वर्ड रिसर्च है ना, वो आपके लिए इसमें इम्पॉर्टेंट है। तो अगर किसी चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है तो रिसर्च करें कि अभी तक ये चीज़ हमारे पास क्यों नहीं आ रही है या फ्यूचर में क्या होगा। और बहुत सारी नेगेटिविटी को ख़त्म करना है। ये कार्ड पलटा था आपके लिए, ये कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल का। Knight of pentacle one line में आपको ये चीज़ बताना चाहते हैं कि जो चीज़ आप चाहते हैं, जिस चीज़ का फ्यूचर आपको नहीं दिख रहा है, it's okay, ये चीज़ बहुत ही धीरे धीरे आएगी आपकी लाइफ में, ये चीज़ जल्दबाजी में नहीं होगी। तो जो भी चीज़ लैकिंग है आपकी लाइफ में, पहला कीवर्ड क्या है, नेगेटिविटी को हटाना है। दूसरा कीवर्ड क्या है, इस चीज़ में रिसर्च करनी है कि जो चीज़ हम चाहते हैं वो क्यों नहीं आ रही है, क्या हमारी कोई गलती है, कोई हमारा you know belief system है, कोई हमारे अंदर ब्लॉकेज है। दूसरी चीज़ कि जिस चीज़ का फ्यूचर नहीं दिख रहा है, ये फ्यूचर धीरे धीरे से बनेगा, इसको टाइम लगेगा, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो ऐसे हो जाए। तो ये जो एनर्जेटिक मोमेंटम क्रिएट होगा उसको होने में टाइम लगेगा। ओके, तो पहले तो रेडी रहिए, पेशेंस रहें, रखिए कि जो काम आप चाहते हो ना वो होगा। जो फ्यूचर आपको नहीं दिख रहा है, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो या फिर करियर हो, आपका फ्यूचर धीरे धीरे आपको दिखेगा और धीरे धीरे आप उस लेवल पे पहुंच भी जाएंगे। बट उसके पहले कुछ वर्क करना है आपको, कुछ काम करना है। अब चलिए फोर्थ प्रॉब्लम पे आते हैं कि फोर्थ प्रॉब्लम क्या है, इशू क्या हो सकता है जो आप लोग कलेक्टिवली फेस कर रहे हैं।
आप में से कुछ लोग वो सेम टॉपिक पे जिसका फ्यूचर नहीं दिख रहा है, उस सेम टॉपिक पे बहुत ज़्यादा टैरो रीडिंग्स भी देख रहे हैं यहाँ पे, बिकॉज हाई प्रीस्टेस है तो यहाँ पे टैरो रीडिंग बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं। King of pentacle, king of pentacle आया है यहाँ पे, और किंग ऑफ पेंटिकल प्रॉब्लम ये हो सकती है आपको कि आपको करियर में स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है, पैसों में स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है, या फिर जो काम आप करियर में करना चाहते हैं आपको लग रहा है कि ये काम बहुत बड़ा है, पता नहीं मुझसे होगा कि नहीं होगा। आपको अपना करियर बनाना या फिर स्टेबिलिटी बनाना बहुत ही ज़्यादा भारी लग रही है। ऐसा लग रहा है जैसे ये यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल है, ये बहुत ही ज़्यादा स्टेबल पर्सन है, अच्छी फैमिली है, अच्छे पैसे हैं, इसने बुल को कंट्रोल कर लिया है और अभी आपको इस लेवल पे पहुँचना है, तो आपको ऐसा लग रहा है इस बुल को कंट्रोल करना बहुत डिफ़िकल्ट है। अब इसके मैं तीन चार आपको एग्जाम्पल देती हूँ, इस चीज़ को हम जल्दी ख़त्म करेंगे, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी बिकॉज I know कि आप में से जो लोग इस प्रॉब्लम से रिलेट नहीं कर रहे फिर आपको लगेगा कि ओके what ever, मैं फर्स्ट टाइम ये सीरीज़ कर रही हूँ तो मुझे थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है इस टाइम फ्रेम में एडजस्ट करना चीज़ों को। आपको ऐसा लग रहा है कि जो भी काम आप करना चाहते हैं वो इतना बड़ा काम है, इतना मेहनत का काम है कि ये मेहनत मैं कर पाऊँगी कि नहीं, क्योंकि ये, आ, ये किंग इस बुल को कंट्रोल कर रहा है और बुल को कंट्रोल करना कोई आसान बात तो है नहीं, मतलब बड़ी चीज़ है जिससे आप डील कर रहे हो। तो ऐसा लग रहा है कि करियर से या पैसों से रिलेटेड बड़े गोल्स हैं और आप सोच रहे हो कि ये मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी। प्रॉब्लम ये है कि एक करियर में एक हाइट पे पहुँचना आज की डेट में बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है, बुल को कंट्रोल करने जितना मुश्किल कि अच्छा ये काम मैंने शुरू तो कर दिया, अगर मैंने कंटेंट क्रिएशन शुरू कर दिया पर इसमें तो बहुत मेहनत है, जो भी सोच रहे हो करने का उसमें आपको लग रहा है कि बहुत मेहनत है, मैं कर पाऊँगी कि नहीं, मेरे अंदर वो परफेक्शन नहीं है, मुझे बहुत सारी चीज़ें करनी आती नहीं है, मुझसे हो पाएगा कि नहीं। इसका इसका क्लासिक एग्जाम्पल ये है कि आपको कोई जॉब ऑफर मिल रही है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं, बट उस जॉब ऑफर में पब्लिक स्पीकिंग आपको करनी है और पब्लिक स्पीकिंग में आप बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, तो वो चीज़ आपको पहाड़ जैसी लग रही है कि ओ माय गॉड पब्लिक स्पीकिंग कैसे करूँगी। या फिर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी है तो आप ये सोच रहे हो कि ओ माय गॉड ये पढ़ाई मुझसे होगी या नहीं होगी, ये एग्ज़ाम तो बहुत टफ होता है, इतने हज़ारों में से बस एक एक इंसान सिलेक्ट होता है, ये मैं कर पाऊँगी कि नहीं। तो एक करियर में एक डर है बिकॉज कोई चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा बड़ी लग रही है अभी, बट universe आपको सजेशन दे रहे हैं कि जैसे जैसे आप इस काम को करना शुरू करेंगे आपके लिए काम पीस ऑफ केक हो जाएगा, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है जितना ज़्यादा आपको लग रहा है, और ये आपके पैसों और करियर से रिलेटेड है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जो जी जो भी चीज़ आप अचीव करना चाह रहे हैं वो इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं है जितना ज़्यादा मुश्किल आप उसे अपने दिमाग में बना रहे हैं। ओके, अभी मैं दो कार्ड्स और लूँगी और उसके बाद हम कलेक्टिव गाइडेंस के लिए जाएँगे, जाएँगे नहीं मतलब करेंगे। तो दो कार्ड इस चीज़ से रिलेटेड और लेते हैं कि अगर आपको अपना करियर टफ लग रहा है या फिर करियर में आगे बढ़ना टफ लग रहा है तो universe आपको क्या सजेस्ट करना चाहते हैं। ओके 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 आ, जिस भी चीज़ को आप कर रहे हैं उसे डिफ़िकल्ट देख के मत करिए। Fall in love with the process, fall in love with the process, fall in love with the process. जो भी, जैसे कि हमने पब्लिक स्पीकिंग के बारे में एग्जाम्पल लिया था, आउट ऑफ लव चीज़ों को करना है, इंटरेस्ट लेके करना है और प्यार से करना है चीज़ों को। तो मैंने जैसे बताया था आपको कि कोई जॉब मिल रही है पर उसमें पब्लिक स्पीकिंग है, बट हमें पब्लिक स्पीकिंग से डर लगता है। तो पब्लिक स्पीकिंग सीखने की process, fall in love with that process, उस प्रोसेस से प्यार करें कि ओके मैं स्टेज पे जाऊंगी, I will try my best, और जब मैंने पब्लिक स्पीकिंग सीख ली तो कितना अच्छा लगेगा मुझे पब्लिक स्पीकिंग करना, लोग कितने ज़्यादा इन्फ्लुएंस होंगे मुझसे। तो उस, उस चीज़ को करने की प्रोसेस में इंटरेस्ट लाएं। जैसे कि, अम, tarotreading, अगर मुझे tarotreading करनी है और, अ, फॉर से कि मैं बहुत ही ज़्यादा इमेच्योर हूँ tarotreading में, मैं बहुत ज़्यादा नई हूँ, मुझे ज़्यादा कुछ नहीं आता, बट शायद मैं स्पिरिचुअल हूँ तो मुझे लगता है कि ये चीज़ मैं कर सकती हूँ। बट मैं जब दूसरे टैरो रीडर्स को देख रही हूँ तो मुझे लग रहा है कि ओ my god this is so difficult, ये लोग ऐसे कैसे कर लेते हैं, कितना मुश्किल है, मुझे टेंशन हो रही है, मैं कर भी पाऊँगी कि नहीं। तो rather than thinking this, think कि ओके ये प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मैं धीरे धीरे करके इस प्रोसेस को, अ, समझूंगी और इस, इस tarotreading को सीखते टाइम की प्रोसेस है उसे मैं इंजॉय करूंगी। मैं ये नहीं सोचूंगी कि एक दिन मुझे अच्छी टैरो रीडर बनना है, मैं वो जो लर्निंग की प्रोसेस है या जो मेहनत करने की प्रोसेस है मैं उसे इंजॉय करूँगी, you know. तो fall in love with the process, तो आपको वो काम इतना डिफ़िकल्ट नहीं लगेगा। फॉर से आपको कंटेंट क्रिएटर बनना है तो आपको लग रहा है मुझे, मैंने तो कभी वीडियोस नहीं बना, बनाए, मुझे वीडियो बनाना आता ही नहीं है, तो यहाँ पे सजेशन है ओके आप धीरे-धीरे वीडियो बनाना सीख जाएंगे और उस प्रोसेस को एंजॉय करें कि ओके मैंने फर्स्ट क्लिप अपना लिया और फर्स्ट क्लिप मेरा अच्छा नहीं आया तो चलो अभी और इंटरेस्ट के साथ में एक दूसरी क्लिप, अ, लेते हैं और नया कुछ सीखते हैं। तो मतलब आपको इस प्रोसेस को एंजॉय करना है, ये नहीं सोचना है कि एक दिन ऐसा हो जाएगा, एक दिन वैसा हो जाएगा। आपको अपनी इस प्रोसेस को एंजॉय करना है, करना है। तो अगर मैं सिंपल एक लाइन में इसका मतलब बताऊं तो fall in love with your work, अपने काम से प्यार करें, अपने काम में छोटी-छोटी सी खुशियां ढूंढें जिससे कि उस प्रोसेस को आप चेरिश कर सकें। उसके बाद है जजमेंट। जजमेंट ये बता रहा है कि, अ, अगर आप, आप में से कुछ लोगों को करियर में आगे बढ़ना हो सकता है डिफ़िकल्ट इसीलिए भी लग रहा हो क्योंकि पास्ट में आपने बहुत सारी प्रॉब्लम्स झेली हैं अपने करियर में, या फिर आपकी फैमिली ने पैसों की प्रॉब्लम्स इश्यूज़ को झेला है, इसीलिए शायद से आपको डिफ़िकल्ट लग रहा हो अभी के करियर में बहुत ज़्यादा पैसे कमा। इट्स लाइक कि कि बचपन से आप कभी भी ट्रैवल करने बाहर नहीं गए because घर में पैसों की प्रॉब्लम थी, बट आप अभी खुद को एक अच्छी कंफर्टेबल जगह पे रखना चाहते हैं करियर में, बट आप ये सोच रहे हो कि बचपन से ये चीज़ नहीं मिली तो उस लाइफ को क्रिएट करना बहुत मुश्किल है जहाँ पे मैं कंफर्टेबली पैसे खर्च कर सकूँ और जहाँ पे आना जाना है वो कर सकूँ, बिकॉज पास्ट का कोई बिलीफ सिस्टम है या कुछ ऐसा है जो हमें रोक रहा है इस चीज़ से। बट यहाँ पे universe अगेन बोल रहे हैं कि पास्ट में जो भी हुआ है उससे मतलब मत रखें। Keep your eyes on the prize, अपनी आँखें अपनी नज़रें अपने टारगेट पे बना के रखें। ये मत सोचें कि पास्ट में क्या हुआ है पास्ट में क्या नहीं हुआ है। ओके, सो चलिए अब गाइडेंस के पार्ट पे आते हैं। मेरा मन तो कर रहा था कि मैं इशू से रिलेटेड एक और कार्ड लूँ, बट, uh, फिर अगेन वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी एंड I know कि आप सबके पास टाइम नहीं होता है इतनी लंबी वीडियोस देखने का। तो चलिए अब इस वीडियो के सेकंड पार्ट पे आते हैं जहाँ पे हम डायरेक्ट मैसेजेस लेंगे universe के आपके लिए Libras. Okay okay universe please show us very clearly हमारे जो लिब्रास हैं कलेक्टिव, उन्हें क्या जानना अभी ज़रूरी है। Okay, I believe that I can manifest happiness. Okay, so आपको universe ये बता रहे हैं कि आपको अपने ऊपर बिलीव रखना है कि आप अपनी लाइफ में हैप्पीनेस को मैनिफेस्ट कर सकते हैं या फिर अट्रैक्ट कर सकते हैं। Today I shall practice gratitude and cultivate joy in all the ways I can. आज मैं अपने मन में ग्रैटिट्यूड रखूँगी हर छोटी बड़ी चीज़ जो मेरी लाइफ में अच्छी है उसके लिए। जैसे आप ग्रैटिट्यूड रख सकते हैं अपने फ़ोन को आप thank you बोल सकते हैं, फ्लावर्स को thank you बोल सकते हैं, मैं अपने टैरो डेक को thank you बोल सकती हूँ, मैं अपनी टेबल को thank you बोल सकती हूँ, मैं अपनी कैंडल को thank you बोल सकती हूँ। तो बात यह है कि ऑलरेडी लाइफ में हमारे बहुत सारी ऐसी चीज़ एग्जिस्ट करती है जो हमारी लाइफ को कंफर्टेबल बनाती है, और universe आपको बता रहे हैं कि उन सब चीज़ों के लिए thank you बोले, ग्रैटिट्यूड बोले और लाइफ में जानबूझ के हैप्पीनेस को क्रिएट करने की कोशिश करें। ऐसा मत सोचिए कि कोई पर्सन आएगा जो हमें खुशी देगा, जो हमें you know excitement हमारी लाइफ में लेके आएगा या खुशी लेके आएगा। अपनी लाइफ में छोटी-छोटी चीज़ों के थ्रू खुशियाँ ढूंढें, क्योंकि अपनी लाइफ में अगर आप, अ, you know deliberately खुशियों को ढूंढेंगे तो और बड़ी-बड़ी खुशियाँ मैनिफेस्ट होगी, because this is how, uh, you know ये सिस्टम है universe का, ये सिस्टम universe ने बनाया है। और इसके हिसाब से कि जिस चीज़ को आप प्रेस करते हैं या फिर जितना आप thank you बोलते हैं, आप, uh, universe as a system को ये बता रहे हैं कि यस, मुझे मेरी लाइफ की अच्छी चीज़ों की कद्र है और मुझे और अच्छी चीज़ें चाहिए। तो ये डायरेक्ट मैसेज होता है। इस तरीके से हम universe as a system से कम्युनिकेट करते हैं। मैं universe as a system इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि डिवाइन ऐसे नहीं होते हैं, बट जो डिवाइन ने सिस्टम बनाया है अर्थ का, वो ऐसे ही काम करता है। तो इस सिस्टम को समझें, जितना आप छोटी-छोटी चीज़ों को लाइफ में एंजॉय करेंगे, जितना छोटी-छोटी खुशियों को जानबूझ के क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, ऐसा नहीं कि किसी और पे डिपेंड हो के हम जानबूझ के कोशिश करेंगे कि हम खुश रहें छोटी-छोटी चीज़ों में, जितना हम ऐसा करेंगे उतने हमारे वाइब्रेशन universe को ये बताएंगे, universe as a system को ये बताएंगे कि हमें और अच्छी चीज़ें लाइफ में चाहिए। ओके, और यहाँ पे, यहाँ पे ये भी लिखा है कि I will call someone who will be happy to hear from me and spread my joy like sunshine. तो universe ने एक और छोटा सा मैसेज यहाँ पे दिखा दिया है कि किसी को कॉल करिए और किसी का दिन अच्छा कर दीजिए। <laughs> मतलब किसी फ्रेंड को फ़ोन करें, किसी सिबलिंग को फ़ोन करें, कज़न को फ़ोन करें, किसी पर्सन को फ़ोन करें और उनसे इतनी अच्छी बातें करें, अपनी पॉजिटिविटी इतनी अच्छी स्प्रेड करें कि उस पर्सन का दिन बन जाए। <laughs> तो ये होमवर्क दिया है आपको लिब्राज universe ने। I welcome challenges into my life. Okay, तो यहाँ पे universe बोल रहे हैं कि जो चैलेंजेस बीच बीच में आते रहते हैं ना लाइफ में, उनसे बहुत ज़्यादा डरा मत करिए। आप शायद से कभी-कभी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं because हम अर्थ पे आए हैं और earth is a planet of duality, तो यहाँ पे चैलेंजेस भी हैं। तो, अम, चैलेंजेस से डरना नहीं है आपको, चैलेंजेस को थोड़ा सा पावर के साथ में फेस करना है, क्योंकि लाइफ में हमेशा छोटे बड़े चैलेंजेस चलते ही रहेंगे और, um, इसी डुअलिटी का एक्सपीरियंस करने हम अर्थ पे आते हैं। सिर्फ अच्छा अच्छा तो हमें सोल फॉर्म में फील होता है, सोल फॉर्म में जब हम हायर रेल्म्स में रहते हैं तो वहाँ पे बुरा बुरा हमको फील नहीं होता है। बुरा बुरा और चैलेंजिंग चीज़ों को फेस करने हम अर्थ पे आते हैं। You know, it's like playing a game कि हम कोई भी गेम क्यों खेलते हैं, गेम में लेवल्स को निकालना कितना मुश्किल होता है, बट, uh, वो गेम बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस रहता है, इसीलिए हम उस गेम को खेलते हैं। तो अगेन universe आपको याद दिला रहे हैं कि जो आप अर्थ पे आके ह्यूमन गेम खेल रहे हैं, उस गेम को थोड़ा सा एक्साइटमेंट के साथ में और करेज के साथ में खेलें। Today I shall believe in my ability to get, get through anything with my strength and courage. आज मैं इस चीज़ पे भरोसा रखूँगी कि मैं किसी भी लाइफ के चैलेंज को पार कर सकती हूँ अगर मैं खुद पे भरोसा रखूँ और हिम्मत रखूँ और करेज रखूँ तो। I will not let fear control me. मैं डर को अपने आप को कंट्रोल नहीं करने दूँगी, मैं फियर को अपने आप को कंट्रोल नहीं करने दूँगी। I will tackle the, the world one hurdle at a time. मैं अपनी लाइफ की परेशानियों को एक एक करके हैंडल कर लूँगी या फिर उनसे निकल जाऊँगी। ओके, तो आप निकल जाएंगे, universe ने बोला है। एक और एक, अ, अच्छा पॉइंट यहाँ पे लगा जो एंड में लिखा था।
इसमें पॉइंट है कि एक एक करके अपनी परेशानियों से निपटे, एक साथ सारी परेशानियों का टेंशन मत लीजिए, एक एक करके एक एक प्रॉब्लम को लाइफ की सॉल्व करें। <clears throat> उसके बाद है the universe is filled with love. Okay, तो यहाँ पे universe बता रहे हैं कि इस पूरे universe में, इस पूरे ब्रह्मांड में बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो आउट ऑफ लव आपके लिए बहुत कुछ करती हैं। जैसे जब सूरज निकलता है और हमें सर्व करता है, हमारा प्लानट पे हमारी एग्जिस्टेंस ही नहीं होती अगर सूरज नहीं होता, Sun नहीं होता, या फिर जिस तरीके से Moon हमारे अर्थ पे इम्पैक्ट डालता है, जैसे फ्लावर्स हैं, बटरफ्लाइज हैं और जितनी भी अच्छी चीज़ें हैं। तो universe is full of love. ये हर एक चीज़ें, हर एक चीज़ें आपको हेल्प कर रही है आपकी डे टू डे लाइफ में, चाहे आप रियलाइज़ नहीं करते हो, बट जब बहुत ही दिन Sun नहीं निकलता है और बारिश होती रहती है और कितना ग्लूमी हो जाता है, कई बार डिप्रेसिंग भी हो जाता है, तो हर एक universe की बनाई हुई हर एक चीज़ आपको सर्व कर रही है और आपकी लाइफ को कंफर्टेबल बना रही है। तो universe ने ऑलरेडी आपकी लाइफ में अगेन बहुत सारी अच्छी चीज़ें की हुई है और इस universe में बहुत प्यार है। कई बार ऐसा होता है कि एक दो लोग अच्छे नहीं निकलते लाइफ में तो हमें लगता है कि कोई हमसे प्यार नहीं करता, बट बहुत सारी चीज़ें, आपकी ट्रीज़, आपके घर के प्लांट्स, इतना ज़्यादा लव वाइब्रेशन ये सब चीज़ें हमारी तरफ भेजती हैं। Sun, moon, flower, trees, you know, ये सारी चीज़ें हमेशा लव वाइब्रेशन में रहती है और हमारी तरफ हीलिंग और लव भेजती है। Today my goal is to give and receive love. आज मैं अपना गोल ये बनाऊंगी कि मैं लोगों को प्यार दूंगी और उनके प्यार को एक्सेप्ट करूंगी। तो आपकी लाइफ में I am sure कुछ लोग होंगे, आपके नेबर से अच्छे से बात करिए, अपने कलीग से अच्छे से बात करिए, आज थोड़ा सा लव वाइब्रेशन में रहिए। <laughs> ओके, और यहाँ पे एक और होमवर्क दिया है universe ने कि तीन एक्ट ऑफ काइंडनेस आपको करनी है। किसी के लिए कुछ तीन एक्ट ऑफ काइंडनेस करनी है। किसी को कॉल करने का तो ऑलरेडी था, तो किसी को फ़ोन करें, किसी का मूड अच्छा करें। रोड साइड कोई एनिमल दिख रहा है तो उसे थोड़ा सा खाना खिला दें, कोई होमलेस दिख रहा है उसे खाना खिला दें, या फिर कुछ छोटा सा भी हो सकता है, you know. उसके बाद है negative feeling hold me back from being my best self. आपका बेस्ट सेल्फ बनने से आपको आपकी नेगेटिव थॉट्स और नेगेटिव फीलिंग्स रोकते हैं। मतलब आपके नेगेटिव थॉट्स और नेगेटिव फीलिंग आपको रोक रही है लाइफ में आगे बढ़ने से। तो थोड़ा सा माइंडफुल रहें कि कितनी नेगेटिव चीज़ें आप सोच रहे हैं। The universe wants the best for me. Universe आपके लिए बेस्ट चाहते हैं। तो आज इनवाइट करिए हैप्पीनेस, लव और लाइट को अपनी लाइफ में, रैदर देन फीलिंग नेगेटिव। तो universe क्या बोल रहे हैं, आज नेगेटिव फील नहीं करना है, आज ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, आज हैप्पीनेस को, लव को और लाइट को, डिवाइन की पॉजिटिविटी को अपनी लाइफ में इनवाइट करना है। ओके, एक और, एक और कार्ड लेते हैं। चलिए, flexibility is the key to a life filled with adventure. Today I will start my day with a deep stretch of the okay. So universe आपको यहाँ पे बोल रहे हैं कि थोड़ा सा वर्कआउट करिए अपनी लाइफ में, थोड़ा वॉक पे जाइए, रनिंग करिए, जिम जाइए और you know अपनी बॉडी को थोड़ा सा हेल्दी रखने पे फोकस करें। जब भी हम वर्कआउट करते हैं तो हमारी वो मेंटल हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। एक कामनेस, एक पॉजिटिविटी आती है लाइफ में। तो कुछ ना कुछ आपको करना है, लाइक वॉक पे चले जाओ आधे घंटे के लिए, रनिंग करके आ जाओ, वॉक कर लो, जिम चले जाओ, योगा कर लो, घर पे कुछ छोटी मोटी एक्सरसाइज कर लीजिए। तो जो भी आप करना चाहते हैं, तो universe यस आपको बोल रहे हैं कि थोड़ा बहुत कुछ आपको लाइफ में करना है जिससे कि आप हेल्दी रह सके, आपकी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रह सके। एक और उठाने का मन किया cards. Okay, my bones and muscles are okay, same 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 message आया है इस बार। फूड भी आ गया है, फूड एंड एक्सरसाइज। अपनी बॉडी को ऑनर करें, अपनी बॉडी की रिस्पेक्ट करें, अपनी बॉडी को नरिश करें। ओके, तो अच्छा खाना खाएं। और universe आपको अच्छा दिखने के लिए नहीं बोल रहे हैं, <laughs> आपकी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए बोल रहे हैं कि अच्छा खाना खाइए, एक्सरसाइज करें, अपने सप्लीमेंट्स लें, हाइड्रेट करें खुद को, बहुत सारा पानी पीजिए। तो ये छोटी छोटी डिटेल्स भी आज आपको मिली है लिब्रास। तो this is it for this reading. और इस रीडिंग से कोई भी वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Take very good care of yourself and I will see you next time. Bye.